हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shri Ram classes में। और दोस्तों, आज का ये हमारा खास वीडियो RTET एग्ज़ाम 2011 का question paper जो 2011 में RTET का पेपर हुआ था, वो पूरा पेपर आपके सामने है। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों की। अगर आप पहली बार चैनल पर पधारे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको वीडियो के शेष भाग भी मिलते रहें। और दोस्तों, ये RTET ग्यारह लेवल टू का पेपर आपके सामने है। इससे पहले मैंने लेवल वन का RTET का पूरा पेपर अपलोड कर रखा है। अगर आप लेवल फर्स्ट का तैयारी कर रहे हैं तो आप वो पेपर भी देखें और लेवल सेकंड की तैयारी करने वाले ये पेपर पूरा देखें। दोस्तों, REET एग्ज़ाम 2020 के लिए ये पेपर आपके काफ़ी हेल्प करेगा। ये आपके ओरिजिनल पेपर आपके सामने है। और RTET 2011 में दोस्तों लेवल टू में Reet की तरह ही केवल नाम उसमें चेंज था और सिलेबस में थोड़ा बहुत प्रश्नों में थोड़ा बदलाव है। तो दोस्तों, डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे गए थे, 150 प्रश्न और 150 ही नंबर का ये जो पेपर था। 90 मिनट में ये पेपर करना था और 150 प्रश्नों की ये पूरा पेपर था। दोस्तों, RTET एग्ज़ाम 2005 2011 पांच भागों में बटा हुआ है। जैसा कि आपको मैं हिंदी में बता दूं पूरा, ये पूरा पेपर आपके किस तरह है ये हिंदी में आप देख सकते हैं। यहाँ पे ये पेपर कोड लेवल टू 2011, कुल प्रश्न ये तीस हैं, पांच सेक्शन में ये पांच खंडों में ये पेपर बटा हुआ है। सबसे पहले खंड में बाल विकास और शिक्षण विद्या यानी कि शिक्षा शास्त्र तीस प्रश्न इसके, एक भाषा फर्स्ट तीस प्रश्न, भाषा सेकंड तीस प्रश्न और गणित विज्ञान वालों के साठ प्रश्न और सामाजिक अध्ययन वालों के भी साठ प्रश्न। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम केवल बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के तीस प्रश्नों का हल ज्ञात कर देखेंगे। तो आइए, ये आपके सामने बाल विकास और शिक्षा शास्त्र का पहला खंड है और इसमें कुल तीस प्रश्न पूछे गए थे और इन तीस ही प्रश्नों का हल मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। तो दोस्तों, ये पहला प्रश्न है, प्रश्न नंबर एक है। और दोस्तों, खास बात ये कि ये इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम वाले दोनों देख सकते हैं, बाइलिंगुअल पेपर है ये, इंग्लिश में और हिंदी में दोनों में है। तो मैं आपको हिंदी में ये बता रहा हूँ, इंग्लिश वाले अपना इंग्लिश में देख सकते हैं। पहला प्रश्न है, कौन सा कथन विकास के बारे में सत्य नहीं है? चार ऑप्शन है इसमें। विकास अंतःक्रिया का फल है, विकास एक व्यवस्थित श्रृंखला का अनुगामी है, विकास एक व्यक्तिगत प्रक्रिया है, या विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है। तो कौन सा विकास के बारे में सत्य नहीं है ये हमें बताना है। दोस्तों, इसमें नहीं पूछा है तो जो ऑप्शन डी है वो इससे संबंधित नहीं है, बाकी तीनों ऑप्शन है जैसे विकास से संबंधित है, विकास के बारे में सत्य है। तो डी ऑप्शन इसका सही होगा, विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है, ये बात इसमें गलत है, बाकी तीनों ऑप्शन इसके करेक्ट है। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न है, बालकों की सोच अमूर्त।
की यह कौन सी अवस्था है? जो बालकों की सोच है वो अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभव एवं प्रत्ययों के से होती है। यह बालकों की कौन सी अवस्था है, कौन सी उम्र तक में होता है? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, सात से बारह वर्ष तक, बारह वर्ष से वयस्क तक, दो से सात वर्ष तक या जन्म से दो वर्ष तक। कौन सी आयु के बालकों में जो उनकी सोच है वो अमूर्त की अपेक्षा मूर्त अनुभव एवं प्रत्ययों से होती हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर है दूसरे का, वो सही उत्तर है सात से बारह वर्ष तक। करेक्ट आंसर है ए, सात से बारह वर्ष तक जो बालक होते हैं उनकी सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभव एवं प्रत्ययों से होती है। तीसरा प्रश्न आपके सामने है, मानव विकास किन दोनों के योगदान का परिणाम है? मानव विकास किन दोनों के योगदान का परिणाम है? ऑप्शन आपके सामने है, अभिभावक एवं अध्यापक का, सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारकों का, वंशक्रम एवं वातावरण का, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो मानव विकास होता है वह वंशक्रम और वातावरण के योगदान का परिणाम होता है। तो तीसरा ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है, वंशक्रम एवं वातावरण। दोस्तों अगर आप Reet की तैयारी कर रहे हैं तो ये पेपर आपको काफ़ी हेल्प करेगा। आप चैनल से जुड़े रहे, मैं सारे पुराने पेपर आपको उपलब्ध करा दूंगा। धीरे धीरे मैं सारे पेपर अपलोड कर रहा हूँ आपके लिए, तो चैनल के साथ बने रहें और वीडियो को शेयर ज़रूर करते रहें ताकि सभी को इसके बारे में जानकारी मिल सके। तो चौथा प्रश्न आपके सामने है, निम्न में से कौन पियाजे के अनुसार बौद्धिक विकास का निर्धारण नहीं करता है? निम्न में से कौन पियाजे के बौद्धिक विकास का निर्धारण नहीं करता है? तो चार ऑप्शन इसके सामने है आपके, सामाजिक संचरण, अनुभव, संतुलीकरण या इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कौन सा वह बिंदु तत्व है जो पियाजे के अनुसार बौद्धिक विकास का निर्धारक तत्व नहीं है? तो दोस्तों जो अनुभव और संतुलीकरण ये तो दोनों हैं, लेकिन जो सामाजिक संचरण है ये पियाजे के अनुसार नहीं है। सही उत्तर इसका सामाजिक संचरण। आइए देखते हैं पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न ये है कि विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी व्यूह रचना अधिक उपयुक्त है? चार ऑप्शन आपके सामने ये है, इस प्रकार है, अधिक अधिकतम बच्चों को सम्मिलित करते हुए कक्षा में चर्चा करना, विद्यार्थियों को सम्मिलित करते हुए अध्यापक द्वारा निर्देशन देना, सहकारी अधिगम और पीयर ट्यूनिंग सहपाठियों द्वारा अनुशिक्षण करना और अध्यापन के लिए योग्यता आधारित समूहीकरण करना। तो विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए कौन सी व्यूह रचना सबसे अधिक उपयुक्त है? तो पांचवें का उत्तर आपके सामने है, जो ऑप्शन नंबर सी है वो इसका करेक्ट आंसर है। पांचवें का सी, सहकारी अधिगम और पीयर ट्यूरिंग ट्यूटरिंग, यानी कि सहपाठियों के द्वारा जो अनुशिक्षण किया जाता है वो सबसे व्यूह रचना बेहतर है जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे होते हैं उनके लिए। तो सी आंसर इसका करेक्ट है। आइए छठा प्रश्न देखते हैं अब।
प्रश्न नंबर छः है, समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता वातावरण के दोषों, कमियों एवं रिक्तियों के प्रति सजगता की विशेषता है। यानी कि समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता, वातावरण के दोषों, कमियों और उनकी रिक्तियों के प्रति सजगता, ये किस प्रकार के बालकों की विशेषता है? तो प्रतिभाशाली बालकों की, सामान्य बालकों की या सृजनशील बालकों की? तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है छठे का, वो छठे का उत्तर है सी। ये जो सृजनशील बालक होते हैं उनकी ये विशेषता है, खास विशेषता। तो सृजनशील बालकों की खास विशेषता है कि वो समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता रखते हैं, वातावरण के दोष, कमियों, रिक्तियों के प्रति वो सजग रहते हैं। ये सृजनशील बालकों की एक खास विशेषता है। अगला प्रश्न है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और ये अप्लाइड क्वेश्चन है आपके सामने। सातवां प्रश्न, एक कॉलेज जाने वाली लड़की ने फर्श पर कोट फेंकने की आदत डाल ली है। लड़की की माँ ने उससे कहा कि कमरे से बाहर जाओ और कोट को खूंटी पर टांगो। लड़की अगली बार घर में प्रवेश करती है और कोट को हाथ पर रखकर अलमारी की तरफ जाकर कोट को खूंटी पर टांग देती हैं। यह किसका उदाहरण है? श्रृंखलागत अधिगम का, उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम का, प्रत्यय अधिगम का, या इनमें से कोई नहीं? तो ये जो अधिगम का प्रकार है, ये जो उदाहरण है, ये श्रृंखलागत अधिगम का उदाहरण है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है, सही उत्तर इसका ऑप्शन ए, श्रृंखलागत अधिगम। अगला प्रश्न है आठवां, बाह्य अभिप्रेरणा में समावेशित किया जाएगा, किसको समावेशित किया जाएगा? चार ऑप्शन आपके सामने है, प्रशंसा एवं दोषारोपण को, प्रतिद्वंदिता को, पुरस्कार एवं दंड को, परिणाम का ज्ञान। इन चारों में से किसको बाह्य प्रेरणा अभिप्रेरणा में समावेश किया जाएगा? तो आठवें का जो सही उत्तर है वो इन चारों को है जो बाह्य अभिप्रेरणा में सम्मिलित किया जाता है। तो डायरेक्ट आंसर बताता हूँ मैं इसको, उत्तर डी इसका सही है। ये जो चारों दे रखे हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, ये चारों बाह्य अभिप्रेरणा को समा, समा, समावेश करने वाले हैं। तो आठवें का उत्तर है डी। नौवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। जिस प्रक्रिया में व्यक्ति दूसरों के व्यवहार को देखकर सीखता है, न कि प्रत्यक्ष अनुभव के, को क्या कहा जाता है? सामाजिक अधिगम, अनुबंधन, प्रायोगिक अधिगम, आकस्मिक अधिगम। तो इसका जो सही उत्तर है नब्बे का, वो है ए। सामाजिक अधिगम में व्यक्ति दूसरों के व्यवहार को देखकर सीखता है, न कि प्रत्यक्ष अनुभव करके। तो ये सामाजिक अधिगम का उदाहरण है। ऑप्शन ए नब्बे का सही उत्तर है।
दसवां प्रश्न आपके सामने है, अधिगम निर्योग्यता का लक्षण है, यानी कि लर्निंग डिसेबिलिटी का जो लक्षण है वो हमें बताना है। भागने की प्रवृत्ति, अशांत, ऊर्जावान एवं विध्वंस होना, अवधान संबंधी बाधा और विकार, अभिप्रेरणा का अभाव। तो अधिगम निर्योग्यता का लक्षण क्या है इसमें हमें बताना है। तो सी इसका करेक्ट आंसर है, अवधान संबंधी बाधा व या फिर विकार, ये जो इसका सही उत्तर है सी। ग्यारहवां प्रश्न आपके सामने है, अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक है, जो पर्सनल फैक्टर पूछा है इसने, व्यक्तिगत कारक। तो चार ऑप्शन आपके सामने है अधिगम को प्रभावित करने वाले कारकों में से, संचार के साधन, समवयस्क समूह, अध्यापक, परिपक्वता एवं आयु। तो पर्सनल जो फैक्टर होते हैं वो जो परिपक्वता और आयु होती है वो पर्सनल फैक्टर प्रभावित करते हैं। तो व्यक्तिगत जो कारक है वो है परिपक्वता और आयु। डी इसका सही उत्तर है ग्यारहवें का। अगला प्रश्न है बारहवां प्रश्न, एक क्रिकेट खिलाड़ी अपनी गेंदबाजी के कौशल को विकसित कर लेता है पर उसे ये उसके बल्लेबाजी के कौशल को प्रभावित नहीं करती हैं, इसे कहेंगे विधेयात्मक प्रशिक्षण अंतरण, निषेधात्मक प्रशिक्षण अंतरण और शून्य प्रशिक्षण अंतरण, या इनमें से कोई नहीं। तो जो बारहवें का सही उत्तर है वो सही उत्तर है सी, ये शून्य प्रशिक्षण, जीरो ट्रांसफर ऑफ ट्रेनिंग का जो उदाहरण है। करेक्ट आंसर इसका सी आपके सामने है। और अब हम बढ़ते हैं तेरहवें प्रश्न की ओर। तेरहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन किसी व्यक्ति के मानसिक स्वास्थ्य को उत्तम रूप में प्रदर्शित करता है? पूर्ण अभिव्यक्ति, संगीतीकरण, सामान्य लक्षण की ओर निर्देशन, मानसिक विकारों का न होना, व्यक्तिगत व्यक्तित्व के विकारों से मुक्ति, या इनमें से सभी। तो तेरहवें का जो सही उत्तर है वो है option number A. Option A इसका करेक्ट आंसर है। ये किसी व्यक्ति के मानसिक स्वास्थ्य को उत्तम रूप में प्रदर्शित करता है। एक तो पूर्ण अभिव्यक्ति, संगतिकरण और सामान्य लक्ष्य की ओर निर्देशन, ये इसके जो करेक्ट आंसर है। अब बढ़ते हैं प्रश्न नंबर पाँच पंद्रह चौदह की ओर। फ्रायड, प्याजे और अन्य मनोवैज्ञानिकों ने व्यक्तित्व विकास की विभिन्न अवस्थाओं के संदर्भ में जो व्याख्या की है, परंतु प्याजे ने क्या कहा है उससे हमने इस प्रश्न पूछा गया है। तो जीन प्याजे का यह प्रश्न आपके सामने है। प्रश्न नंबर चौदह, कहा कि विकास की अवस्थाएं वातावरण से निर्धारित होती हैं, कहा कि शैशवावस्था के अनुभवों से ही अधिक प्रभावित करते हैं, बाकी अवस्थाओं में सीमित प्रभाव पर होते हैं। विभिन्न अवस्थाओं को समझने के लिए संज्ञानात्मक बदलाव के बारे में कहा, या इनमें से नहीं। तो दोस्तों जीन प्याजे का नाम आते ही संज्ञानात्मक शब्द से हम अधिकतर प्रश्नों के उत्तर की पहचान कर लेते हैं। जो संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत है वो जीन प्याजे के द्वारा दिया गया था। आइए देखते हैं पंद्रहवां प्रश्न, पंद्रहवां प्रश्न है, गिलफोर्ड ने अभिसारी चिंतन कन्वर्जेंट थिंकिंग जो होती है उस पद का प्रयोग किसके समान अर्थ में किया है? तो अभिसारी के बारे में बताया गया है, पूछा है इसने। तो बुद्धि, सृजनात्मक और बुद्धि और सृजनात्मक या इनमें से कोई नहीं। पंद्रहवें प्रश्न का जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है, क्रिएटिविटी यानी कि सृजनात्मक इसका सही उत्तर है। तो इस पंद्रहवें का सही उत्तर है सृजनात्मक, क्रिएटिविटी इसका करेक्ट आंसर है। आइए देखते हैं सोलह प्रश्न। सोलह प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन सा कथन रुचि के बारे में सत्य नहीं है? पहला ऑप्शन है रुचियां जन्मजात और अर्जित दोनों होती हैं। दूसरा बी, रुचियां समय के अनुसार बदलती रहती हैं। तीसरा सी, रुचियां योग्यताओं और अभिक्षमताओं से संबंधित नहीं होती हैं। और चौथा डी है इसमें रुचियां व्यवहार में आकर्षण और विकर्षण के प्रतिबिंब नहीं हैं। तो इनमें से रुचि के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है यह बताना है हमें। तो जो ऑप्शन डी है इसका वो करेक्ट आंसर है, ये रुचि के बारे में सही नहीं है। बाकी तीनों जो ऑप्शन है ऊपर दे रखे हैं वो सही है। रुचियां जन्मजात और अर्जित दोनों होती हैं, रुचियां समय के साथ बदलती रहती हैं, रुचियां योग्यता और अभिक्षमताओं से संबंधित नहीं होती हैं, और ये तीनों रुचियों से संबंधित हैं, लेकिन चौथा ऑप्शन रुचि से संबंधित नहीं है। आइए देखते हैं सत्रहवां प्रश्न। सत्रहवां प्रश्न है कि अभिवृत्ति, जिसको एटीट्यूड कहा जाता है, वो अभिवृत्ति क्या है? अभिवृत्ति एक भावात्मक प्रवृत्ति है जो अनुभव के द्वारा संगठित होकर किसी मनोवैज्ञानिक वस्तु के प्रति पसंदगी या नापसंदगी के रूप में प्रतिक्रिया करती है। दूसरा ऑप्शन है एक ऐसी विशेषता जो व्यक्ति की योग्यता का परिचायक है, जिसे किसी प्रदत्त क्षेत्र में विशिष्ट प्रशिक्षण, ज्ञान अथवा कौशल से सीखा जाता है। सी है इसमें व्यक्ति की बीजभूत क्षमता जो विशेष प्रकार की होती है, और डी इसमें से कोई नहीं। तो सत्रहवें का जो उत्तर है, सत्रहवें का करेक्ट आंसर इसमें ऑप्शन नंबर ए, अभिवृत्ति जो होती है वो एक भावात्मक प्रवृत्ति है और जो अनुभव के द्वारा संगठित होकर किसी मनोवैज्ञानिक वस्तु के प्रति पसंदगी और नापसंदगी के रूप में प्रतिक्रिया करती हैं, ये हमारे एटीट्यूड होता है। अगला प्रश्न है अठारहवां प्रश्न, व्यक्तित्व एवं बुद्धि का, व्यक्तित्व एवं बुद्धि में वंशानुक्रम की, अब बिल्कुल गजब का क्वेश्चन इसमें पूछा गया है। ये आ, नाम मात्र की भूमिका है, महत्वपूर्ण भूमिका है, अपूर्वोन्मय भूमिका है या आकर्षक भूमिका है। तो अठारहवां क्वेश्चन आपके सामने है कि जो पर्सनालिटी होती है उसका और जो बुद्धि होती है उसका वंशक्रम में, वंशानुक्रम में क्या योगदान है, किस प्रकार की भूमिका होती है, वो हमें इसमें बताना है। तो सही उत्तर इसका अठारहवें का जो व्यक्तित्व के एवं बुद्धि का वंशानुक्रम में नाम मात्र की भूमिका होती है, करेक्ट आंसर इसका इसका।
नाम मात्र की जो इसमें भूमिका होती है। करेक्ट आंसर है ए। अगला प्रश्न है उन्नीसवां, जिन इच्छाओं को की पूर्ति नहीं होती उनका भंडार गृह इनमें से कौन सा है? तो जिन इच्छाओं की पूर्ति नहीं होती उनका जो भंडार कौन सा है? तो इदम है, अहम, परम अहम या इदम एवं अहम। इनमें से कौन सी जो इच्छाओं की पूर्ति नहीं होती तो इसके इसका भंडार कहाँ पे होता है? तो दोस्तों ये जो इड में, इदम में जो भंडारित होती हैं, जिन इच्छाओं की पूर्ति नहीं होती है वो इच्छाएँ उनका भंडार गृह इदम होता है। अगला प्रश्न है बीसवां प्रश्न, रक्षा तंत्र में बहुत सहायता करता है। रक्षा तंत्र बहुत सहायता करता है हिंसा से निपटने में, दबाव से निपटने में, थकान से निपटने में और अजनबियों से निपटने में। तो दोस्तों जो रक्षा तंत्र होता है वो दबाव, स्ट्रेस से निपटने में हमारी सहायता करता है। बी इसका करेक्ट आंसर है। इक्कीसवां प्रश्न आपके सामने है, शारीरिक निरोगिता वाले व्यक्ति के लिए निम्न में से कौन सी रक्षा तंत्र की सबसे संतोषजनक युक्ति होगी? तादात्म्यीकरण, जिसको आइडेंटिफिकेशन कहते हैं, विवेकीकरण और रेस, जिसको रैशनलाइजेशन कहते हैं, और एक होती है अतिकल्पना, और या फिर इनमें से कोई नहीं। तो शारीरिक नियोग्य वाले व्यक्ति के लिए कौन सी युक्ति रक्षा तंत्र में सबसे अधिक संतोषजनक होती है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है अतिकल्पना। इक्कीसवें का करेक्ट आंसर है अतिकल्पना, सी इसका है जो सही उत्तर है। अगला प्रश्न है बाईसवां, बालक प्रसंग बोध परीक्षण, जिसको हम सी ए टी कहते हैं, प्रसंग बोध परीक्षण तीन से दस वर्ष की आयु के बालकों के लिए बनाया गया है। इस परीक्षण कार्ड परीक्षण में कार्ड में प्रतिस्थापित किए गए हैं। जो बालक का जो प्रसंग बोध परीक्षण है वो तीन से दस वर्ष की आयु के बालकों के लिए बनाया गया है। एक और नया प्रश्न आपके लिए तैयार हो गया है। तो ये इस कार्ड में जो प्रशिक्षण में जो कार्ड होता है इसमें किसको प्रतिस्थापित किया जाता है? सजीव वस्तुओं के स्थान पर निर्जीव वस्तुओं को, लोगों के स्थान पर जानवरों को, पुरुषों के स्थान पर महिलाओं को और वयस्क के स्थान पर बालकों को। तो इसका जो सही उत्तर है वो बाईसवें का बी करेक्ट आंसर है। इसमें लोगों के स्थान पे जानवरों को है जो प्रयुक्त किया जाता है, उनको प्रतिस्थापित किया जाता है। तेईसवां प्रश्न आपके सामने है, सृजनशीलता के पोषण के लिए एक अध्यापक को निम्न में से किस विधि की सहायता लेनी चाहिए? ब्रेन स्टर्मिंग या विचारावेश, व्याख्यान विधि, दृश्य श्रव्य सामग्री या इनमें से सभी। तो सृजनशीलता क्रिएटिविटी के लिए पूछा गया है, वो तो आसान सा क्वेश्चन है ये तो।
ए इसका सही उत्तर है ब्रेन स्टॉर्मिंग, या फिर इसको हिंदी में कहते हैं विचारावेश। तो करेक्ट आंसर इसका ए, ए इसका जो सही उत्तर है ब्रेन स्टॉर्मिंग। चौबीसवां प्रश्न आपके सामने है, ये इंग्लिश मीडियम के लिए और ये हिंदी मीडियम का ये। निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? आवश्यकता वंचना की शारीरिक अवस्था नहीं है, अंतर्नोद आवश्यकता का मनोवैज्ञानिक परिणाम है, आवश्यकता अंतर्नोद समान नहीं है बल्कि समांतर हैं, मूल प्रवृत्तियां आंतरिक जैविक बल हैं। इनमें से कौन सा सही नहीं है यह हमें बताना है। तो चौबीसवें का सही उत्तर है ए, इसका ऑप्शन करेक्ट है, आवश्यकता वंचना की शारीरिक अवस्था नहीं है, ये है जो इसका सही उत्तर है। ये कथन सही नहीं है, बाकी ये जो करेक्ट है। अगला प्रश्न आर टी 2009 से संबंधित है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में एक अध्यापक के लिए न्यूनतम कार्य घंटे प्रति सप्ताह निर्धारित किए गए हैं, कितने घंटे? तो 40, 45, 50 या 55। तो जो आर टी 2009 है उसके अनुसार एक अध्यापक के लिए आ, कि, प्रति सप्ताह कितने घंटे जो निर्धारित किए गए हैं? तो करेक्ट आंसर इसका 45 घंटे, जो शिक्षक होता है इसको 45 घंटे निर्धारित किए गए हैं प्रति सप्ताह। दोस्तों अगर आप रीट की तैयारी करें तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं आपके लिए सारे पुराने paper REET level first second 2011 का पेपर, 2012 का पेपर, रीट 2015 का पेपर, रीट 2017 का पेपर अपलोड कर रहा हूँ धीरे धीरे मैं एक एक करके, और वो भी सॉल्यूशन सही। तो आप चैनल के साथ बने रहें और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और, और भी आपके मन में कोई प्रश्न हो तो कमेंट कर सकते हैं आप। अगला प्रश्न है अट्ठाईस छब्बीसवां प्रश्न, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में एक अध्यापक को निम्न में से किस दायित्व को पूरा करना होगा? विद्यालय के में नियमित रूप से समय पर उपस्थित होना, पाठ्यक्रम का संचालन पूरा करना होगा, संपूर्ण पाठ्यक्रम को निर्धारित समय पर पूरा करना होगा, या इनमें से सभी। तो छब्बीसवें प्रश्न का जो सही उत्तर है वो सी इसका करेक्ट आंसर है। दोस्तों इसमें वैसे तो सब सही है, लेकिन वो इसका सी उत्तर सही है। ये सी जो उत्तर है ये ए और बी दोनों को सम्मिलित करके बनाया गया है, तो सी उत्तर है जो इसका करेक्ट आंसर है और सबसे मजबूत उत्तर ये इस छब्बीसवें का वो सी है। संपूर्ण पाठ्यक्रम तो करवाना ही होगा लेकिन निर्धारित समय पे पूरा करना होगा। तो निर्धारित समय पे कब होगा? जब विद्यालय में नियमित रूप से अध्यापक उपस्थित होगा और संचालन, पाठ्यक्रम का संचालन पूरा, इन दोनों को मिला के तीसरा ऑप्शन एक मजबूत ऑप्शन है, तो सी इसका करेक्ट आंसर है।
सत्ताईसवां प्रश्न है, राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा 2005 में शांति शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कुछ क्रियाओं की अनुशंसा की गई है। तो पाठ्यक्रम रूपरेखा में निम्न में से किसे सूचीबद्ध किया गया है? पहला ऑप्शन है महिलाओं के प्रति आदर एवं जिम्मेदारी का दृष्टिकोण विकसित करने के कार्यक्रम आयोजित किए जाएं, नैतिक शिक्षा को पढ़ाया जाए, शांति शिक्षा को एक अलग विषय के रूप में पढ़ाया जाए, शांति शिक्षा को पाठ्यक्रम में सम्मिलित किया जाए। तो सत्ताईसवें क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो ए इसका करेक्ट आंसर है कि महिलाओं के प्रति आदर और जिम्मेदारी के दृष्टिकोण विकसित करने के लिए कार्यक्रम को आयोजित किया जाना, ये एनसीएफ 2005 में शांति शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए इस प्रकार के कार्यक्रमों की अलग से जो अनुशंसा की गई थी। दो तीन प्रश्न और है लास्ट, वीडियो थोड़ा ज़्यादा ही लंबा हो गया इसमें, अगला वीडियो हम शॉर्ट में बनाने की कोशिश करेंगे। पाँच अट्ठाईसवां प्रश्न ये आपके सामने, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की चर्या की रूपरेखा 2005 में बात की गई, ज्ञान अस्थायी व दिया जाता है से ज्ञान का विकास होता है और इसकी संरचना की जाती है। शैक्षिक केंद्र से विषय केंद्र होने पर, विद्यार्थी केंद्रित से अध्यापक केंद्रित की ओर, तो इन या इनमें से कोई नहीं। तो एनसीएफ 2005 में जो बात की गई वो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। ज्ञान सही है वह इसको दिया जाता है और इसी से ज्ञान का विकास होता है और इसकी संरचना की जाती है। ए इसका जो करेक्ट आंसर है। उनतीसवां प्रश्न है, क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य है नवीन ज्ञान की खोज, शैक्षिक परिस्थितियों में व्यवहार विकास का विज्ञान का विकास है और विद्यालय तथा कक्षा की शैक्षिक कार्यप्रणाली में सुधार लाना, या इनमें से सभी। तो क्रियात्मक अनुसंधान का जो उद्देश्य है वो इनमें से कौन सा है? उनतीसवां प्रश्न है। तो सी इसका करेक्ट आंसर है, क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य है विद्यालय तथा कक्षा की शैक्षिक कार्यप्रणाली में सुधार लाना। सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। दोस्तों इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल Shri Ram Classes में मिल जाएगी, आप वहां से इसको ज्वाइन कर सकते हैं और आप सर्च करें Shri Ram Classes और लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन है तीसरा प्रश्न, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। तीसरा प्रश्न अंतिम प्रश्न है और अगले वीडियो में हम इसके और पेपर की बात करेंगे बाग की। लास्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अंतर्गत परीक्षा सुधारों में किस सुधार को सुझाया गया है? खुली पुस्तक, सतत निरंतर व्यापक मूल्यांकन, सामूहिक कार्य मूल्यांकन या इनमें से सभी। तो डी इसका है जो करेक्ट आंसर है, इनमें से सभी। तो दोस्तों ये RTET एग्जाम 2011 का पेपर है। आगे के जो पेपर है हिंदी के जो तीस प्रश्न हैं इन सभी की चर्चा हम करेंगे। ये पूरा पेपर मेरे ओरिजिनल मेरे इसमें है पीडीएफ में, तो मैं धीरे धीरे आपके सामने सभी पेपर अपलोड करूंगा, आप चैनल के साथ बने रहें और इसी तरह आप चैनल को सपोर्ट करते रहें और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर किया करें। और मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।